हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं cuet 2023 के फॉर्म्स जो आप लोग के रिलीज हो चुके हैं। तो BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर की जो है संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज आपके cuet के माध्यम से आप जहां दाखिला ले सकते हो, क्या उसकी Eligibility क्राइटेरिया है, क्या आपके cuet के एग्रीकल्चर की Syllabus है, एग्रीकल्चर डोमेन जो भी बच्चे BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए करना चाहते हैं उनके एग्जाम पैटर्न क्या है, और इसी के साथ साथ जो है आपके यूनिवर्सिटी वाइज उनकी Eligibility क्राइटेरिया जो है, ये सारी संपूर्ण जानकारी जो है आपको Basic Siksha के इस यूट्यूब चैनल पे और इस वीडियो के थ्रू जो है मिलने वाला है। अगर हम लोग सबसे पहले अगर देखा जाए बच्चों, सबसे पहले Eligibility की बात करते हैं कि कौन-कौन से बच्चे जो है आपका BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए एलिजिबल होते हैं। तो बच्चों जो भी स्टूडेंट्स आपके साइंस बैकग्राउंड से हैं, इन जिन्होंने ट्वेल्थ में या तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया है या तो फिर फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स से किया है, वो बच्चे एलिजिबल हैं। और उसके साथ साथ जो बच्चे आपके इंटर एग्रीकल्चर यानी कि ट्वेल्थ में जो है जिनके पास एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से जिन्होंने किया है, वो भी बच्चा जो है इस एग्जाम के लिए एलिजिबल रहेगा। यानी कि तीन अलग अलग स्ट्रीम के बच्चे जो है एलिजिबल रहेंगे, जो पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स वाले हैं, जो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले हैं और जो बच्चे इंटर एग्रीकल्चर से हैं, वो सारे बच्चे जो है cuet एग्रीकल्चर का BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए cuet 2023 का पेपर दे सकते हैं। अब अगर हम लोग समझेंगे cuet 2023 के एग्जामिनेशन पैटर्न का, तो बच्चों cuet 2023 की जो एग्जाम है उसमें आपके तीन अलग अलग सेक्शन होने हैं, ठीक है। तो सबसे पहला सेक्शन में जो है आपके लैंग्वेजेस होगा, जिसमें आपके सेक्शन वन ए और वन बी करके जो है आपके अलग अलग तेरह लैंग्वेज और फिर यहाँ पे बीस लैंग्वेज करके जो आपको दिया गया है, ठीक है। तो ये आपका लैंग्वेज के लिए आपका सेक्शन वन रहेगा। सेक्शन टू जो है बच्चों आपका जो बेसिकली आपका डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट रहेगा इसमें, और फिर आपका जो है सेक्शन थ्री में जो आपका जनरल टेस्ट रहेगा। यानी कि कुल मिला के ऑल टुगेदर जो है आपके एग्जाम में टोटल आपके तीन सेक्शन अलग अलग हैं। सेक्शन वन में लैंग्वेज दिया है, सेक्शन टू में आपके डोमेन सब्जेक्ट्स हैं और सेक्शन थ्री में आपके जनरल टेस्ट हैं। अब आपके जनरल टेस्ट का Syllabus क्या होगा? जनरल टेस्ट में आपको जो है current affairs, static GK, numerical ability, reasoning, ये सारी चीज़ें पढ़नी होती है। इंग्लिश के लिए आपको सब्जेक्ट का Syllabus जो आपके उसमें रीडिंग कंप्रीहेंशन और आपके सारी चीज़ें हैं वहाँ पे, तो आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज भी आपको Syllabus की वीडियोस डिटेल जो है आपको Syllabus का यहाँ पे आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। लेकिन अगर हम एक ओवरऑल व्यू देखें cuet के एग्जाम्स के, तो उसके तीन अलग अलग सेक्शंस होने हैं। अब BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर का जो बच्चा तैयारी कर रहा है उसको कौन सी सेक्शन लेना चाहिए, किस तरीके से उसको फॉर्म भरना है, ये सारी चीजें जो है हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहला जब आप बात करते हैं हम लोग सी cuet की, यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की, तो सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि कौन-कौन से यूनिवर्सिटीज हैं जहां के लिए आप एलिजिबल होगे या जिस यूनिवर्सिटी के लिए आप BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर कोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, यहाँ पे टोटल चार तरह की यूनिवर्सिटीज हैं बच्चों जो आपका CUET Exam में पार्टिसिपेट कर रही है। सबसे पहला कैटेगरी है आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, दूसरा कैटेगरी है आपकी स्टेट यूनिवर्सिटीज का, तीसरा कैटेगरी है आपके डीम्ड यूनिवर्सिटीज का, और चौथा जो है आपका कैटेगरी है वो है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज का। तो हम लोग यहाँ पे पार्टिकुलर आपको सेक्शन वाइज हम लोग आपको समझाएंगे कि कौन-कौन से प्राइवेट यूनिवर्सिटीज के फॉर्म आप भर सकते हो CUET के थ्रू, कौन से स्टेट के, कौन से सेंट्रल और कौन से डीम्ड यूनिवर्सिटी। तो सबसे पहला चलिए देखते हैं BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए हमारे कौन-कौन से सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का फॉर्म हम लोग जो है भर सकते हैं। तो सबसे पहला सेंट्रल यूनिवर्सिटी जिसका आप फॉर्म भर सकते हो BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए वो है आपका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। अलग अलग यूनिवर्सिटी वाइज भी आपके Eligibility क्राइटेरिया पे हम लोग बात करेंगे कि किस यूनिवर्सिटी के लिए आपको क्या डोमेन लेना है, क्योंकि CUET में बच्चों सबसे पहले आपको एक चीज़ जानना जरूरी है कि आप भले ही CUET Exam में कोई भी सब्जेक्ट ले लो, लेकिन जब तक आप उस पार्टिकुलर इंडिविजुअल यूनिवर्सिटी की Eligibility क्राइटेरिया को नहीं फुलफिल करते हैं तब तक आप उस यूनिवर्सिटी में Admission के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। भले ही आपने CUET में बहुत अच्छा मार्क्स ले आया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए यूनिवर्सिटीज की इंडिविजुअल सिलेक्शन क्राइटेरिया जानना जो है बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज देख लेते हैं। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, विश्व भारती यूनिवर्सिटी आपका वेस्ट बंगाल में, नागालैंड यूनिवर्सिटी, ये तीन केंद्रीय विश्वविद्यालय जो है BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर कोर्स के लिए है। तो ऐसे ही आपका स्टेट राजकीय विश्वविद्यालय में अगर देखेंगे तो आपका विक्रम यूनिवर्सिटी और आपका बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी जो है, ये दो आपके स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं जहां पे BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए आप CUET के थ्रू एप्लीकेशन डाल सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अब डीम्ड यूनिवर्सिटी में आपका the Gandhigram rural institute, उसके बाद सोवित यूनिवर्सिटी और दयाल बाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, ये सब हमारे कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं जहां पर आप BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए दाखिला ले सकते हैं आफ्टर क्वालिफाइंग CUET एग्जाम्स। हालांकि हर एक यूनिवर्सिटीज की अपनी अपनी Eligibility क्राइटेरिया है, उसको अभी डिस्कस करेंगे। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में देखोगे तो Vivekananda global university, Sikkim professional university, Tirthankar Mahavir university, Shoolini university, RNB global university, Nirvan university Jaipur, Mewar university, Mangalayatan university Aligarh, lovely professional university और उसके साथ साथ जो है कुछ और आपके यूनिवर्सिटीज हैं जो इस लिस्ट में है। आपके प्राइवेट में Jagannath university, Jagannath university Bahadurgarh Haryana, Invertis university, GLA university Mathura, Geeta university, Galgotias university, GD Goenka university, career point university, Arunachal university of studies और एपेक्स यूनिवर्सिटीज। ये सब आपके काफ़ी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं जो इस बार CUET के थ्रू BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए Admission ले रहे हैं। पिछले साल का सीन क्या था कि आपकी की कुछ ही लिमिटेड यूनिवर्सिटीज थे, लेकिन इस बार जो है बच्चों आपके यूनिवर्सिटीज, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज काफ़ी ज़्यादा जो है इस बार अपने में, अपने यूनिवर्सिटीज में दाखिला CUET Exam के थ्रू ले रहा है। अब हम लोग धीरे-धीरे समझेंगे कि आपके प्रत्येक यूनिवर्सिटी के हिसाब से आपके हर एक यूनिवर्सिटी की Eligibility क्राइटेरिया क्या है। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की, तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की अगर बात करोगे तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में बच्चों आपका पीसीबी, पीसीएम या एबीसी, मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको डोमेन सब्जेक्ट्स देने हैं। मतलब यानी कि जो बच्चा बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की तैयारी करना चाहता है आपके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में, तो उन सभी को क्या ध्यान देना है, सिर्फ पीसीबी, पीसीएम और एबीसी, ये तीन में से कोई भी एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप चूज करोगे। लास्ट में आपको जो एक्सपर्ट गाइडेंस भी दूंगा कि आपको तैयारी किस सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से करना चाहिए और क्या आपके मोटिव होने चाहिए, क्या आपके प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी होने चाहिए, इन सब पे बातें करेंगे लास्ट में। जरूर से इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले दूसरा यूनिवर्सिटी जो हम लोग का है वो है विश्व भारती यूनिवर्सिटी। तो विश्व भारती यूनिवर्सिटी में जो है बच्चों आपका यहाँ पे पूछा गया है आपके पीसीबी, पीसीएम या पीसीए, यानी कि इनमें भी सिर्फ और सिर्फ आपको डोमेन सब्जेक्ट को ध्यान देना है। तीसरा यूनिवर्सिटी जो है आपका नागालैंड यूनिवर्सिटी, उसमें अगर देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ आपका एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से ही आपको जो है सिलेक्शन ले रहे हैं वो लोग, सिर्फ और सिर्फ आपको एग्रीकल्चर डोमेन की बात करनी है वहां पे। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे स्टेट यूनिवर्सिटीज में, तो विक्रम यूनिवर्सिटी में आपका सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर सब्जेक्ट अगर आपने डोमेन में लिया है तो आप उसके लिए एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी में आपको जो है एग्रीकल्चर, बायोलॉजी और आपके मैथमेटिक्स, बायोकेमिस्ट्री, इसमें से कोई एक सब्जेक्ट से जो है आपका होना चाहिए डोमेन में, तब आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं डीम्ड यूनिवर्सिटीज में, तो जो गांधी ग्राम रूरल इंस्टीट्यूट है आपका, उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको जनरल टेस्ट के बेसिस पे जो है बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए Admission ले रहे हैं वो। दूसरा यूनिवर्सिटी आपकी सोवियत यूनिवर्सिटी भी जो है आपका सिर्फ और सिर्फ जनरल टेस्ट। अब जनरल टेस्ट में आपको क्या क्या पढ़ना है उस पर डिटेल वीडियोस हमारे चैनल पे पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं। नहीं तो इसमें बेसिकली मोटा मोटी आपको एक Syllabus बता देता हूं कि इसमें आपको जो है पढ़ना है आपके जीके जनरल नॉलेज, उसके बाद आपको जो करंट अफेयर्स पढ़ने होते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी और आपका मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग जो कहते हैं, ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पे पढ़ना होता है। उसका नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटी में दयाल बाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, जहां पे आपको जनरल टेस्ट और डोमेन में बायोलॉजी, ये दो चीजें आपके लिए काफी जरूरी है। ये दो इस यूनिवर्सिटी में अगर आप दाखिला लेंगे CUET के थ्रू तो आपका जनरल टेस्ट और बायोलॉजी होना जो है काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे बच्चों आपका विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी, जहां पे आपको मैथ्स, बायो और एग्रीकल्चर में से कोई एक डोमेन सब्जेक्ट से आप अगर आपका है तो आप बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए एलिजिबल है। मुख्यतः Eligibility क्राइटेरिया तो सारे यूनिवर्सिटी के लिए वही है आपका, या तो साइंस बैकग्राउंड से इलेवेंथ में पीसीएम या पीसीबी होना चाहिए या इंटर एग्रीकल्चर से होना चाहिए। लेकिन उसके अलावा कौन सी सब्जेक्ट आप चॉइस कर करोगे आप अपने सब्जेक्ट में, जब आप CUET का फॉर्म भरोगे तो कौन सा सेक्शन चूज करोगे, इसके बेसिस पे हमने यहाँ पे आपको गाइड किया है। नेक्स्ट है सिक्किम प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में सिर्फ और सिर्फ आपको एग्रीकल्चर डोमेन से आपका Admission हो सकता है। नेक्स्ट है आपका तीर्थांकर महावीर यूनिवर्सिटी, जिसमें आपका पीसीए, पीसीएम या पीसीबी, मतलब सिर्फ और सिर्फ यहां पर भी आपको केवल डोमेन यूनिवर्सिटीज की ही बातें करनी है और डोमेन का ही सब्जेक्ट आपको चूज करना है, कोई भी तीन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप चूज करेंगे। नेक्स्ट हम लोग सुलनी यूनिवर्सिटी की बात करें अगर, तो जनरल टेस्ट आपको करना होगा।
आरएनबी ग्लोबल यूनिवर्सिटी में आपको जनरल टेस्ट एंड एग्रीकल्चर, दो सब आपके डोमेन में एग्रीकल्चर होना जरूरी है और आपका जनरल टेस्ट के बेसिस पे होगा। नेक्स्ट है आपका निर्वाण यूनिवर्सिटी जयपुर में आपके एग्रीकल्चर डोमेन सब्जेक्ट पे ही आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। नेक्स्ट है मेवाड़ यूनिवर्सिटी जिसमें आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो और आपका एग्रीकल्चर, ये पांचों सब्जेक्ट्स आपके डोमेन में होने चाहिए। मंगलायतन यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में आपका पीसीएम या पीसीबी, यानी कि जो भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका होगा पीसीएम या पीसीबी, उसके बेसिस पे आप इस यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। नेक्स्ट है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, इसमें आपको ये आपको क्या करना है बच्चों, इसमें आपको मुख्यतः तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज तो देना कंपलसरी है ही, इसके अलावा आपके पास या तो पीसीबी करिए या पीसीएम होना चाहिए या फिर आप सिर्फ एग्रीकल्चर डोमेन का एग्जाम दे देंगे, मतलब इंग्लिश और एग्रीकल्चर डोमेन का ही बस आप पेपर अगर दे देते हैं तो आपके लिए ये यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में। इसी तरीके से अगर बात करें जगन्नाथ यूनिवर्सिटी में तो इंग्लिश, फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिजिक्स और केमिस्ट्री डोमेन में, लैंग्वेज में आपको इंग्लिश चूज करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं जगन्नाथ यूनिवर्सिटी बहादुरगढ़ हरियाणा में, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके इंग्लिश के बेसिस पे जो है यहाँ पे आपका Admission हो रहा है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे इन्वर्टिस यूनिवर्सिटी में तो पीसीएम, पीसीबी या पीसीए, आपके तीन में से कोई तीन डोमेन सब्जेक्ट होने चाहिए, जो भी आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है पीसीएम, पीसीबी या पीसीए। उसके बाद बच्चों गाला यूनिवर्सिटी मथुरा की अगर बात करेंगे जीएलए, तो यहाँ पे आपका इंग्लिश होना चाहिए, उसके बाद जो आपके डोमेन में तीन सब्जेक्ट्स होने चाहिए, या तो पीसीबी या पीसीएम या पीसीए। उसके बाद हम लोग बात करते हैं गीता यूनिवर्सिटी में इंग्लिश, फिजिक्स और केमिस्ट्री होना चाहिए। गलगोटियाज यूनिवर्सिटी में आपका इंग्लिश, उसके बाद तीन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपके डोमेन का होना जरूरी है, मतलब वहां पर भी आपको जो है लैंग्वेज कंपलसरी है बच्चों, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं जीडी गोयनका यूनिवर्सिटी, जहां पे आपको एग्रीकल्चर या तो पीसीएम या पीसीबी में से आपको एक कोई सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए, तीन डोमेन, मतलब कुल मिला के यहां पर आपको सिर्फ डोमेन सब्जेक्ट से काम बन जाएगा। नेक्स्ट हम लोग का कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी, जहां पे एजी और बायो को पढ़ेंगे और या तो एजी पढ़िए या बायो पढ़िए और साथ में आपको जनरल टेस्ट देने की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद हम लोग बात करते हैं बच्चों कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी के बाद जो है अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज, जहां पे आपको पीसीएम या फिर पीसीबी डोमेन जो है आपको देने होंगे, ओनली डोमेन सब्जेक्ट्स। उसके बाद बात करते हैं बच्चों एपेक्स यूनिवर्सिटी में, जहां आपका जो है जनरल टेस्ट ही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Syllabus में आपको दिया गया है। अब बच्चों यहाँ इतना चीजें करने के बाद आपको अब क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, कहां से पढ़ें, ये तमाम जो है आपके दिमाग में काफी ज्यादा जो है डाउट्स बन गए होंगे, ठीक है। तो अब मैं आपको बता देता हूं कि आपका मेन जो है क्या पढ़े, कैसे पढ़े वाली जो सिचुएशन है उसको मैं फटाक से आप लोगों को दूर कर देता हूं। एक्सपर्ट सजेशन में आपको अगर देखेंगे तो हम आपको क्या सजेस्ट करना चाहते हैं बच्चों कि जैसे आपको कहा मैंने कि तीन सेक्शन में होते हैं पेपर, आपका सेक्शन ए में होता है, ठीक है। तो सेक्शन ए में बच्चों आप लोगों को जो है इंग्लिश लैंग्वेज की अपनी तैयारी करना ज़्यादा जरूरी है। इंग्लिश लैंग्वेज सभी को पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसमें देखो एक चीज़ और, जो बच्चा हमारा मैथ बैकग्राउंड से है और बायो बैकग्राउंड से है वो भी आपका बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के कोर्स ऑप्ट करता है, लेकिन साथ में अपने पास वो बीएससी मैथमेटिक्स या बीएससी बायोलॉजी के लिए भी ऑप्शन जो अपने पास रखता है, बीएससी ऑनर्स फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए भी ऑप्शन रखता है। तो उन सभी के लिए भी इंग्लिश करना जरूरी है, क्योंकि इंग्लिश आपके बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के अलावा बीएससी मैथ और बीएससी बायो में भी बहुत से जगह पे आपका Eligibility क्राइटेरिया में आता है, ठीक। उसके बाद जो है बच्चों आपका सेक्शन टू जो है आपका, जो आपका सेक्शन दूसरा सेक्शन है, यानी कि सेक्शन टू या फिर सेक्शन बी कह लीजिए इसको। सेक्शन ए में आपको इंग्लिश करना है। सेक्शन बी की अगर बात करें तो यहाँ पे डोमेन सब्जेक्ट्स आपको लेने हैं, ठीक है। अब इन डोमेन सब्जेक्ट्स में सर हमें किस सब्जेक्ट से तैयारी करना चाहिए, सबसे ज्यादा बच्चों के अंदर डाउट जो है इसी बात को लेकर रहता है। तो देखो आपको तो भैया पीसीएम या फिर आपको पीसीबी, जो बच्चे हमारे एग्रीकल्चर वाले हैं या जो बच्चे हमारे मैथ बायो बैकग्राउंड से हैं, तो मैथ बायो वाले को तो पीसीएम और पीसीबी करना ही है, ताकि आप इसके through BSc honours mathematics, BSc honours agriculture जैसे बीएससी ऑनर्स बायो, इन सब सब्जेक्ट के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसके साथ साथ आपको पढ़ना है बच्चों एग्रीकल्चर का पूरा डोमेन सब्जेक्ट, यानी कि कुल मिला के आपको जो है चार सब्जेक्ट अपने डोमेन में चूज करने हैं। जो मैथ वाले हैं वो पीसीएम प्लस एग्रीकल्चर चूज करेंगे, जो बायो वाले हैं वो पीसीबी प्लस एग्रीकल्चर चूज करेंगे, ठीक। उसके बाद जो है बच्चों आपका तीसरा जो टेस्ट है आपका सेक्शन सी जो है, यहां पर आपको जो है सेक्शन सी में आपको देना होगा जनरल टेस्ट, ठीक है, जनरल टेस्ट। अब मैं आपको ये बता दूं कि ये अगर आपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज किया, अगर जब भी आप फॉर्म भर रहे हो तो क्या पढ़े वाला सिचुएशन जो आपका है वो दूर हो जाएगा। आपको जनरल सेक्शन ए में लैंग्वेज में इंग्लिश लैंग्वेज की तैयारी करनी है। अगर हिंदी में बच्चा बात करेंगे तो पीसीबी और पीसीएम या फिर एंड, एंड इन एग्रीकल्चर पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि एग्रीकल्चर इसलिए जरूरी है बच्चों क्योंकि आपके कई सारे यूनिवर्सिटीज ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपके सिर्फ एग्रीकल्चर डोमेन पे ही Admission ले ले रहे हैं, और एग्रीकल्चर पढ़ाने का जिम्मेदारी मेरी है। बस आपको करना क्या है, अपनी जो एग्रीकल्चर की क्लासेस आपकी चलेगी या फिर जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है उसको बस आप क्रमबद्ध तरीके से पढ़िए। जो लास्ट ईयर के एग्जाम्स थे उसमें 50 में से आपको जो 40 क्वेश्चन करने थे बच्चों, पूरी की पूरी आपकी क्लास नोट्स जो है आपके हमारे नोट्स से ही आए थे आपके सारे सवाल, ठीक है। तो इसलिए एग्रीकल्चर सब्जेक्ट के लिए पैनिक मत करिएगा। और सेक्शन सी में आपको जनरल टेस्ट देंगे। तो ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन और ये फार्मूला, मतलब इंग्लिश प्लस चार डोमेन सब्जेक्ट और जनरल टेस्ट, अगर आप इस पैटर्न से तैयारी कर रहे हैं अपनी, तो आपको किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की बात करें, अगर किसी भी यूनिवर्सिटीज की बात करें, कोई भी अदर कोर्सेज के लिए भी साइंस स्ट्रीम से हैं अगर आप, तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। इसमें आपको कहीं भी दिक्कत और तकलीफ नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये आपको section A B C wise आपको जो है पढ़ना है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें बच्चों यहाँ पे कि कहाँ से पढ़ें, तो देखो जो भी बच्चा एग्रीकल्चर सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहता है उन सभी के लिए जो हमारी कृषक बैच जो हमारे Basic Siksha ऐप पे ऑलरेडी रिसेंटली ही शुरू हुआ है, जिसमें हम लोग पूरी 75 लेक्चर्स में जो है पूरी एग्रीकल्चर डोमेन की Syllabus हम लोग जो है वहां पे कंप्लीट कर रहे हैं। तो जो भी बच्चा जुड़ना चाहता है ये पूरी पूरी आपकी बाइलिंगुअल क्लासेस चलती है, आपके चैप्टर वाइज डीपीपी और टेस्ट वगैरह सब ऐप पे प्रोवाइड कराया गया है। इतना ही नहीं बच्चों, आपके exam based full length test जो आपके CUET के बेसिस पे यहाँ पे प्रोवाइड होगा। सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर डोमेन जिनका वीक है, जिनको तैयारी करना है, एग्रीकल्चर में जीरो से हीरो तक का पूरा सफर तय करना है, उन सभी के लिए बैच काफी लाभदायक होगा। इसके अलावा जो है बच्चों, आपको क्लास में लाइव नोट्स मिलेंगे क्लास के, उसके बाद आपके पूरी नोट्स भी आपकी बाइलिंगुअल रहेगी। इतना ही नहीं, आपको स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल भी मिलेगा आपको कि कौन से दिन पे सर क्या पढ़ाने वाले हैं और किस तरीके से है, पूरी स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल आपको ऐप पे अवेलेबल है। अगर आप लोगों को जुड़ना है, ऐप को आप लोग डाउनलोड करके उसको चेक कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी जो है वहां पे मिल जाएगा। इतना ही नहीं, इसमें आपको जो है आपके स्ट्रेटेजिक सेशंस वगैरह क्या आपका प्लान होना चाहिए, ये सारी चीज़ें, और इसके अलावा जो है आपको पर्सनलाइज्ड मेंटरशिप मेरा जो है आपको इस बैच में मिलेगा, ताकि आपकी जो पूरी जर्नी है CUET की या फिर BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर में Admission पाने की, तो थ्रू आउट योर जर्नी आपको कौन सा फॉर्म भरना चाहिए, कैसे भरना चाहिए, क्या सब्जेक्ट पढ़ना चाहिए, किस तरीके से तैयारी करना चाहिए, सारी जानकारी के लिए जो आपको पर्सनलाइज्ड मेंटरशिप प्रोग्राम जो आपको कृषक बैच के तहत मिलेगा। इसके अलावा जो है बच्चों, जो बच्चा आपके अदर एग्जाम्स के लिए भी तैयारी करना चाहते हैं, फिजिक्स सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हैं, इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं, जनरल टेस्ट की तैयारी करना चाहते हैं, आप डोमेन सब्जेक्ट में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एग्रीकल्चर सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी करना चाहते हो for agriculture, BSc honours agriculture के लिए, तो उसकी हमारी जो वरदान बैच बच्चों ऑलरेडी ऐप पे चल रही है, इसकी क्लासेस जो है आप लोगों के ऐप पे अवेलेबल भी है। तो आप इस बैच के थ्रू जो आपकी पूरी स्ट्रक्चर्ड वे में जो है आपका, यहाँ पे हमारे पास दो एक और जानकारी क्या है कि वरदान बैच हमारी दोनों ही माध्यम के बच्चों के लिए अलग-अलग है। वरदान बैच इंग्लिश माध्यम बच्चों के लिए अलग है और हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए अलग है, यानी कि बाइलिंगुअल नहीं है ये, आपके अलग-अलग लैंग्वेज में ही कंप्लीटली डिफरेंट दो बैचेज हम लोग के यहाँ चलता है, for English medium and for Hindi medium अलग-अलग, ठीक है, ताकि किसी भी बच्चों को लैंग्वेज का कोई दिक्कत ना हो। उसके अलावा आपको यहाँ पे क्लास नोट्स मिलेंगे, पूरे डिटेल्ड थ्योरी के वीडियोस मिलेंगे आपको। उसके बाद जो है बच्चों आपका डीपीपी डेली प्रैक्टिस शीट जो है विथ सॉल्यूशन मिलेगा, जो भी चैप्टर आपने कंप्लीट किया उसका डीपीपी और उसका सॉल्यूशन जो है वहां पे अवेलेबल है। इसके अलावा देखेंगे तो यहाँ पे लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों अवेलेबल है आप लोगों के लिए। इतना ही नहीं बच्चों, आपके पास एनटीए बेस्ड जो है आपका चैप्टर वाइज टेस्ट भी होगा, जो आपका शेड्यूल आपकी जो CUET के बेस्ड जो आपका टेस्ट हुआ था उसके बेसिस पे। और इतना ही नहीं, इसके अलावा जो है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो है चैप्टर वाइज हम लोगों ने प्रिपेयर करके हर एक सब्जेक्ट का जो आपका पूरा बुकलेट दो, 2022 की जो क्वेश्चन आई थी उसको पूरा बुकलेट जो है आपको ऐप पे अवेलेबल करा दिया गया है सभी लोगों के लिए, ठीक है। तो आप लोग इस तरीके से जो अपने CUET 2023 का जो आपका जंग लड़ना है, जिसके लिए आपको तैयारी करनी है, मन चाहे यूनिवर्सिटी पाना है, उसके लिए जो आपके लिए ये दो बैच हमारे वरदान बैच और कृषक बैच काफी लाभदायक होगा फॉर एग्रीकल्चर एस्पिरेंट्स जो BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर की तैयारी करना चाहते हैं। इन सभी के अलावा जो है बच्चों, काफी स्टूडेंट्स का ये डाउट रहता है कि सर सक्सेस टिप्स क्या होना चाहिए। तो बच्चों आप लोगों को हमने यहाँ पे इस वीडियो में आपको यूनिवर्सिटीज सिलेक्शन के बारे में बता दिया कि कौन-कौन से आपको यूनिवर्सिटीज आपको लेना है, कौन-कौन सा आप ले सकते हो। उसके बाद जो है आपके यूनिवर्सिटीज वाइज आपके Syllabus के बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि कौन सी यूनिवर्सिटी की Syllabus क्या होगी, किस तरह से आपको तैयारी करना है। इस सभी के अलावा जो है आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आपके Basic Siksha के ऐप पे जो अवेलेबल कराया गया है चैप्टर वाइज, उन सब का स्टडी करना जरूरी है। उसके बाद जो है आपका एक शेड्यूल्ड वे में टेस्ट प्रैक्टिस करना भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें जो, जो पैकेज आप लोगों को चाहिए पूरी गाइडेंस से लेके आपका यूनिवर्सिटीज़ और ये सारी चीज़ें आपके सब्जेक्ट वाइज, तो पूरी जानकारी जो है आपको Basic Siksha के यूट्यूब चैनल पे भी मिलेगा और हमारे ऐप पे भी आपके जो है काफ़ी ज़्यादा जो है कंटेंट जो आपके cuet के लिए आपके फ्री में अवेलेबल कराए गए हैं। तो जो भी बच्चा cuet 2023 में, चाहे वो BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए हो, BSc ऑनर्स मैथमेटिक्स के लिए, बायोलॉजी के लिए, BALLB और आपके जो है BA के आर्ट्स, सोशल साइंस, किसी भी सब्जेक्ट की BCOM वगैरह की तैयारी करना चाहते हैं तो उन सभी के लिए जो है वन स्टॉप सॉल्यूशन जो है Basic Siksha अपने ऐप पे प्रोवाइड करती है। तो उस ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। और इन सभी के अलावा अगर आप चाहते हैं कि किसी अन्य चीज़ पे भी हम और हमारी टीम 2023 cuet से रिलेटेड वीडियोस बनाए तो उसको जरूर से कमेंट करिएगा। धन्यवाद।